चलिए आगे बढ़ जाते हैं सीम योगी का बलवरामपुर दोरा है आजू आप सुरू के साथ बैचक करेंगे सीम कानून विवस्था पर समिक्ष्वा बैचक करेंगे मुख्यमंत्र योग्या रितिनाथ आज बलवरामपुर के दोरे पर हैं सीम योगी दोपैर का निरिक्ष्वन करेंगे चांद 6 बजे तुलसीपुर के देवी पाचन मंदिर पहुँच करेंगे दर्शन पूजन भी करेंगे तो योग्या रितिनाथ का कारिक्रम आपको बता रहे हैं अब सरू के साथ बैचक करनी है कानून वस्था में समिक्षा बैठा कहिए उत्तर प्रदेश में कानून वस्था जो कि बड़ा मसला है इसे लेकर योग्या रितिनाथ आज पर पहुँच रहे हैं जोहां पर उनका कारिक्रम है जो कि योग्या रितिनाथ बलवरामपुर में बिताने वाले हैं और जन प्रतिनी दी अधिकारियों से उनकी मुलाकात है इस बीच देखें समिक्षा बैठा कि उनसे जानेंगे समझेंगे क्या स्थितनी आए और कानुन मेवस्था को बना रखने के लिए क्या कुछ पेरामीजस अपनाये जा रहे हैं क्या कुछ कदम उठाये जा रहे हैं समिक्षा बैठा कर्णिस के साथ निर्मलादीन मेडिकल कॉलिज के परेशर का अन्मिक्षन भी योग्या रितिनाथ को करना बाद दर्श्याम 6 बजे का बग देखिए तुलसेपुर के देवी पाटन मंदिर जाएंगे और दर्शन पूजन करेंगे चुकि नवरात्र का मौका ऐसे में देवी पाटर मंदिर पहुचकर करशन पूजन करते हो ये दिखाई देंगे आपको उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योग्या अर्पिनार और इसमीज देखेए अभी आपको बता देए कि उत्तर प्रदेश में पिछले दिनों कई असी घटना है जो आपर विपक्ष तुवारा सरकार को खेरा गया है कानून विवस्था के मसले पर लगातर सवाल उठाए गए है ऐसे में कानून विवस्था को देखना और समय समय पसका निर्शन करना अधिकारियों से बादशीत करना इस्ठितियों का जोयजा लेना योग्या रपिनार की प्राइटीज में जरा है और उसी कड़ी में बलरा पूर दोरे पर हैं यहां भी अधिकारीों से मिलेंगे बात करेंगे समझेंगे और साथ साथ एक 2030 नरेक्शन भी करेंगे लाखे का अधिकारीों से भी वो पूरी रिपोर्ट लेंगे कि लॉइन ओर्डर को मेंटेन करने के लिए क्या क्या कदम उनके द्वारा उठाई जा रहे हैं